हाय, मैं हूँ योशु। मायापुरी न्यूज बुलेटिन में आपका स्वागत है।
सिद्धार्थ मल्होत्रा अपनी अगली फिल्म को शूट करने के लिए बिल्कुल रेडी हैं। इस फिल्म का नाम है मिशन मजनू। इस फिल्म में सिद्धार्थ मल्होत्रा के साथ जबरदस्त बॉलीवुड डेब्यू करने जा रही हैं south Indian actress Rashmika Mandanna. बता दें कि रश्मिका का नाम तेलुगु और तमिल इंडस्ट्री में एक स्थापित नाम है और अब जाकर वो बॉलीवुड में भी डेब्यू देने जा रही हैं इस फिल्म से।
मिशन मजनू की ऑफिशियल शूटिंग आज से शुरू हो चुकी है लखनऊ में।
पूरी टीम लखनऊ पहुंच चुकी है
और इस फिल्म की फुल फ्लेजेड शूटिंग करने के लिए रेडी है।
इस फिल्म में सिद्धार्थ मल्होत्रा जो है वो एक रॉ एजेंट की भूमिका निभा रहे हैं जो पाकिस्तान जाते हैं इंडिया से एक गुप्त मिशन के लिए। कुछ समय पहले रश्मिका मंदना और सिद्धार्थ मल्होत्रा के कुछ स्कूटर में बैठे हुए पिक्स भी वायरल हुए थे सोशल मीडिया पर, जिसने इस पिक्चर का बज़ और भी ज़्यादा बढ़ा दिया था। शाहरुख खान की कमबैक फिल्म पठान सबसे अवेटेड फिल्म मानी जा रही है इस साल की। शाहरुख खान इन दिनों बिजी भी चल रहे हैं पठान की शूटिंग में। ये one of the most biggest film बताया जा रहा है बॉलीवुड का। वहीं ये फिल्म इसलिए भी इतनी स्पेशल बताई जा रही है क्योंकि इस फिल्म में शाहरुख खान के साथ जॉन अब्राहम और deepika padukone तो नजर आने ही वाले हैं, लेकिन कैमियो रोल में नजर आने वाले हैं salman khan और ऋतिक रोशन। अब इस फिल्म की रिलीज डेट को लेकर फैंस का बहुत बड़ा डिमांड सामने आया है। फैंस ये चाहते हैं कि पठान की जो रिलीज डेट है वो दिवाली पर होनी चाहिए, यानी कि पठान दिवाली पर इस साल रिलीज़ होनी चाहिए। लेकिन क्या फैंस की ये डिमांड पूरी होती है या नहीं, ये बता पाना मुश्किल है, क्योंकि दिवाली पर ऑलरेडी दो बड़ी-बड़ी मूवीज़ रिलीज़ हो रही हैं। एक तो akshay kumar की फिल्म रक्षाबंधन और दूसरी शाहिद कपूर की फिल्म जर्सी। साउथ के सुपरस्टार प्रभास की कई सारी अपकमिंग मूवीज लाइंड अप है, जिनमें से एक है सलार। इस फिल्म की शूटिंग भी शुरू हो चुकी है। उसी बीच आदि पुरुष की भी शूटिंग शुरू हुई थी, लेकिन उनके सेट पर आग लग गई थी। सलार की बात करें तो सलार की जो स्टोरी है वो लीक हो गई है। जी हाँ, ताज़ा रिपोर्ट्स की माने तो ऐसा बताया जा रहा है कि इस फिल्म में प्रभास एक नेता का किरदार निभाएंगे, क्योंकि सलार का जो मतलब होता है उर्दू में वो एक लीडर ही होता है। सलार में प्रभास के जो पिताश्री का रोल निभा रहे हैं वो एक एटीएस ऑफिसर होंगे, जिनकी मृत्यु हो जाती है एक मिशन के चलते, जिसके बाद प्रभास खुद एक एटीएस ऑफिसर बनने की ठान लेते हैं। फिर प्रभास भी मिशन पर जाते हैं। इसमें हमें मिशंस, टेररिस्ट और भी कई सारे फ्लेवर्स देखने को मिलेंगे। यहाँ तक कि पाकिस्तान और इंडिया का जो फ्लेवर है वो भी देखने को मिलेगा इस फिल्म में। बॉलीवुड एक्टर रणबीर कपूर और श्रद्धा कपूर एक साथ नजर आने वाले हैं पहली बार एक ही स्क्रीन पर लव रंजन के अगली फिल्म के लिए। बता दें कि इस फिल्म की शूटिंग शुरू हो गई थी और इस फिल्म का रैप अप भी होने वाला है। जी हाँ, इस फिल्म की शूटिंग गाजियाबाद में हो रही थी। लव रंजन को चाहिए था कि इस फिल्म की शूटिंग गाजियाबाद में हो, इसलिए इस फिल्म की शूटिंग गाजियाबाद में चल रही थी। बता दें कि इस फिल्म का जो रैप अप है वो 7 फरवरी यानी कि कल तक हो जाएगा। ये एक रोमांटिक कॉमेडी फिल्म बताई जा रही है जिसमें रणबीर कपूर एक लवर बॉय का किरदार निभाने जा रहे हैं। हालांकि अब तक इस फिल्म का जो टाइटल है वो अभी तक फाइनलाइज नहीं हुआ है। ये देखना काफी इंटरेस्टिंग होगा कि इस फिल्म का टाइटल क्या रखा जाता है। टाइगर श्रॉफ, जिन्होंने बेहद कम समय में अपने एक्शन से और अपने मार्शल आर्ट स्किल से सबको अपना दीवाना बना लिया है। बता दें कि टाइगर श्रॉफ अपने सोशल मीडिया पर भी काफ़ी ज़्यादा एक्टिव नज़र आते हैं। इसी के चलते आए दिन पोस्ट करते रहते हैं और अपने लाइफ से जुड़े अपडेट्स के बारे में शेयर करते रहते हैं अपने फैंस और फॉलोअर्स के साथ। टाइगर श्रॉफ की एक वीडियो सोशल मीडिया पर काफ़ी वायरल हो रही है। इस वीडियो में हम टाइगर श्रॉफ को फ्लिप और किक करते हुए देख सकते हैं एक ज़बरदस्त अंदाज में। टाइगर श्रॉफ की इसी वीडियोस को बेहद कम समय में बहुत सारे व्यूज मिले। अब टाइगर श्रॉफ अपने मार्शल आर्ट स्किल्स की प्रैक्टिस शौकिया तरीके से कर रहे हैं या फिर उनकी अपकमिंग फिल्मों की वजह से प्रिपरेशंस के चलते हुए कर रहे हैं, क्योंकि टाइगर श्रॉफ की कई सारी एक्शन मूवीज लाइंड अप है, जैसे कि हीरोपंती 2, रैम्बो और गणपत। अरशद वारसी ने एक बहुत बड़ा ऐलान कर दिया है। उन्होंने ऐसे कुछ डिटेल्स रिवील कर दी है गोलमाल 5 और मुन्ना भाई 3 के बारे में। जी हाँ, उन्होंने ऐसा कहा कि गोलमाल 5 की आप उम्मीद रख सकते हैं, लेकिन मुन्ना भाई 3 की उनको कोई उम्मीद अब तक नज़र नहीं आ रही है। जहां दूसरी तरफ मुन्ना भाई के मेकर्स ने खुद ऐसा कहा था कि इसके स्क्रिप्ट पर काम किया जा रहा है और ये ज़रूर बनेगा। वहीं दूसरी तरफ एक्टर अरशद वारसी ने अपने बयान से सारे फैंस को कंफ्यूज कर दिया है कि मुन्ना भाई 3 बनेगा भी या नहीं। ताज़ा रिपोर्ट्स की माने तो दूसरी तरफ गोलमाल 5 की बात करें तो रोहित शेट्टी अभी तो फिलहाल अपनी फिल्म सर्कस पर ध्यान दे रहे हैं, जिसके बाद वो काम कर सकते हैं गोलमाल 5 पर, क्योंकि गोलमाल 5 का बस इस कदर बना हुआ है कि रोहित शेट्टी भी एक्साइटेड है इस फिल्म को करने के लिए। akshay kumar की फिल्म सूर्यवंशी जो लास्ट ईयर ही रिलीज होने वाली थी, लेकिन कोरोना वायरस के चलते इस फिल्म को अब तक डीले किया जा रहा है। अब जबकि थिएटर्स खुल गए हैं और ढेर सारे मूवीज भी रिलीज हो रहे हैं, तब सूर्यवंशी की रिलीज डेट को लेकर भी कई सारे कॉम्प्लिकेशंस सामने आ रहे हैं। ऐसा बताया जा रहा है कि ये फिल्म 2 अप्रैल से पहले रिलीज हो सकती है, लेकिन अब एक बार फिर सूर्यवंशी के रिलीज को लेकर काफी बहस और चर्चा हो रही है मेकर्स के बीच में ही। ऐसा बताया जा रहा है अगर कोई अच्छी रिलीज डेट नहीं मिल पाती है सूर्यवंशी के लिए 2 अप्रैल से पहले, तो इस फिल्म को 2 अप्रैल के बाद ओटीटी प्लेटफॉर्म पर ही रिलीज कर दिया जाएगा। ऐसी भी खबरें आ रही थी कि इस फिल्म को ईद पर रिलीज होने की बात चल रही थी, लेकिन ईद पर ऑलरेडी salman khan की राधे और जॉन अब्राहम की फिल्म सत्यमेव जयते 2 रिलीज हो रही है, तो ये कह पाना मुश्किल है कि ये फिल्म ईद पर रिलीज होगी।
इन दिनों कार्तिक आर्यन बॉलीवुड के one of the most busy actors में से एक माने जाते हैं। हाल ही में कार्तिक आर्यन ने अपनी अपकमिंग फिल्म धमाका की शूटिंग कंप्लीट की, जिसकी वजह से वो चर्चे में बने हुए हैं। इसके अलावा हम कार्तिक आर्यन को भूल भुलैया टू जैसी फिल्मों में भी देखेंगे और दोस्ताना टू में भी देखेंगे। इसके अलावा ऐसी भी खबरें सामने आ रही थी कि संजय लीला भंसाली नेटफ्लिक्स पर एक प्रोजेक्ट बनाने जा रहे हैं जिसका नाम है हीरा मंडी। इस प्रोजेक्ट का पार्ट भी हो सकते हैं कार्तिक आर्यन, क्योंकि संजय लीला भंसाली के साथ कार्तिक आर्यन को मीटिंग करते हुए देखा गया। लेकिन ये खबर कितनी सच्ची है ये अब तक कंफर्म नहीं है कि कार्तिक आर्यन इस फिल्म का पार्ट होंगे या नहीं। लेकिन दूसरी तरफ ऐसा बताया जा रहा है कि कार्तिक आर्यन काम कर सकते हैं हर्षल मेहता के साथ, क्योंकि हर्षल मेहता के प्रोजेक्ट्स देख के, फिल्में देख के कार्तिक आर्यन काफ़ी इम्प्रेस्ड हो गए हैं। फिल्में जैसे कि छलांग, जो बीते दिन ही ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज़ हुई थी, वहीं हर्षल मेहता की जो वेब सीरीज़ थी स्कैम, वो भी काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हुई थी वेब सीरीज़ प्लेटफॉर्म पर। akshay kumar की फिल्म रक्षाबंधन की अनाउंसमेंट लास्ट ईयर ही हो गई थी, साथ ही साथ रिलीज डेट भी बता दिया गया था पोस्टर आउट होने के साथ कि ये फिल्म 2021 दिवाली पर रिलीज होने जा रही है। हालांकि अब तक इस फिल्म की शूटिंग शुरू नहीं हुई है। अब इस फिल्म से एक बड़ी खबर सामने आ रही है। ऐसा कहा जा रहा है कि इस फिल्म की जो शूटिंग है वो 15 अप्रैल से शुरू होने वाली है। जी हाँ, 15 अप्रैल से इस फिल्म की शूटिंग शुरू हो जाएगी और इस साल दिवाली पर रक्षाबंधन फिल्म रिलीज होने वाली है। साथ ही साथ रक्षाबंधन का क्लैश होने जा रहा है शाहिद कपूर की फिल्म जर्सी के साथ। वहीं ऐसा भी कहा जा रहा है कि kangana ranaut की फिल्म धाकड़ के साथ भी इस मूवी का बड़ा क्लैश देखने को मिलेगा। साउथ की एक फिल्म मास्टर जो हाल ही में रिलीज हुई थी, अब तक कई सारे रिकॉर्ड्स ब्रेक कर चुकी है। यहाँ तक कि बाहुबली फिल्म की भी रिकॉर्ड ब्रेक करती हुई नजर आ रही है ये फिल्म। इसी के चलते बॉलीवुड के मेकर्स ने ये डिसाइड किया है कि मास्टर का बॉलीवुड रीमेक बनना चाहिए, क्योंकि बॉलीवुड में भी ये फिल्म अच्छा खासा बिजनेस कर सकता है। अब बॉलीवुड में अगर इसका रीमेक बनेगा तो इस फिल्म में कौन से एक्टर्स नजर आएंगे? वेल, बता दें कि ताज़ा रिपोर्ट्स की माने तो ऐसा कहा जा रहा है कि बॉलीवुड में अगर इस फिल्म का रीमेक बनता है तो इस फिल्म में मेन लीड में नजर आ सकते हैं विजय देवराकोंडा। विजय, जिन्होंने अब तक बॉलीवुड में डेब्यू नहीं किया है, वो अपनी फिल्म लाइगर से बॉलीवुड में डेब्यू करने जा रहे हैं अनन्या पांडे के साथ। ऐसा बताया जा रहा है कि मास्टर के रीमेक में भी विजय देवराकोंडा नजर आ सकते हैं।
आज के लिए इतना ही। latest bollywood news और हॉट गॉसिप के लिए सब्सक्राइब करें Mayapuri Cut.